चिली पनीर या वेज मंचूरियन तो हम अक्सर बनाते हैं। आप एक बार सोया चंक्स के इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही आसान है बनाना और स्वाद ऐसा कि बच्चों से लेकर बड़ों तक ये सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो आज हम बनाने वाले हैं सोया बड़ी से सोया मंचूरियन या सोया चिली बोलिए, जो कि घर पे घर के सामानों से बहुत ही आसानी से झटपट बन के रेडी हो जाएगा।
स्वागत है बुलबुल किचन में। तो फिर शुरू करते हैं इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना।
तो इसके लिए मैंने लिया है 100 ग्राम सोया चंक्स, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। सबसे पहले गैस ऑन करते हैं, पतीला डाल के गर्म पानी कर लेते हैं। जब पानी गर्म हो जाए तो उसमें सारे सोया चंक्स डाल देते हैं। तो इसमें जब दो मिनट के लिए इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं। देखिए इस तरह से दो मिनट के बाद गैस ऑफ कर देते हैं। इसे एक छलनी में निकाल लेते हैं, सारा पानी निकाल के इसमें डाल देते हैं ठंडा पानी, ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और इसे निचोड़ के इसे एक बड़ा सा बॉल में निकाल लेते हैं। बड़ा सा बॉल में इसलिए निकालिए क्योंकि इसमें हमें मिलाना होता है, तो इसमें अच्छे से मिल जाएगा, इसलिए बड़ा बॉल में ही निकालें। उसके बाद हमें मंचूरियन के लिए चाहिए अदरक लहसुन का पेस्ट, कॉर्नफ्लोर का पाउडर और मैदा लिया है, और tomato sauce, Schezwan, dark soya sauce और काली मिर्च का पाउडर लिया है, ब्लैक पेपर। हरा प्याज को मैंने बारीक काट लिया है, पंद्रह कलियाँ लहसुन को बारीक काट लिया है और एक शिमला मिर्च, एक प्याज को मैंने बड़े टुकड़ों में काट लिया है। हरा मिर्च को दो टुकड़ों में काट लेना है। चलिए अब कोटिंग कर लेते हैं। मैं दो चम्मच मैदा डाल रही हूँ, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर का पाउडर डाल रही हूँ और अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। एक चम्मच इसमें डाल रही हूँ टोमेटो सॉस, एक चम्मच डाल देना है शेजवान, ये भी ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं। एक चम्मच डार्क सोया सॉस और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें काली मिर्च, एक चम्मच नमक डाल के इसको अच्छे से मिला लेना है हाथों से। हाथ से मिलाएंगे तभी अच्छे से मिल पाएगा। तो इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें, ये ऐसे ही मिल जाएगा। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मिल चुका है। तो चलिए गैस पे मैंने कढ़ाई डाल के तेल गरम कर लिया है। चेक कर लेते हैं हमारा तेल गरम है कि नहीं। तो ये देखिए तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब जितने भी सोया चंक्स है वो हम डाल देते हैं। थोड़े थोड़े करके डालना है क्योंकि मैंने तेल हिसाब से डाला हुआ है। तो अब इसे चम्मच की मदद से मिला लेते हैं, नहीं तो ये आपस में चिपक जाएंगे। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे, हाई फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो ये देखिए ये हो चुका है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। सारा तेल जो है वो टिश्यू पेपर पे चला जाएगा, इसलिए मैंने टिश्यू पेपर निकाला है। फिर से डाल देती हूँ और चम्मच की मदद से इसे पलट देते हैं। तो गोल्डन ब्राउन होने तक इसे डीप फ्राई कर लेते हैं और निकाल लेते हैं। आप चाहे तो इसे हल्का तेल में भी भून के निकाल सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इसे डीप फ्राई ही किया जाए, वैसे भी वो बहुत अच्छा से बन जाएगा। तो जितने भी अब हैं सारे डाल के इसे लास्ट जो ये बचा हुआ है इसको भी कर लेते हैं। तो ये देखिए बस चम्मच से मिला देती हूँ। उसके बाद इसे गोल्डन ब्राउन होने तक करके निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए सारे सोया चंक्स जो है हमारे हो चुके हैं। फिर से मैंने कढ़ाई गरम कर लिया है, उसमें डाल देना है दो से तीन चम्मच तेल। ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब जितने भी लहसुन मैंने बारीक काट के रखे वो डाल देते हैं। इसे हाई फ्लेम पे भुनने के बाद अब डाल देते हैं इसमें प्याज और शिमला मिर्च। इसे भी बस हाई फ्लेम पे ही भुनना है, क्योंकि चाइनीज़ डिशेज जितने भी होते हैं वो हाई फ्लेम पे ही बनते हैं। तो इसे बस दो से तीन मिनट के लिए भुनना है, ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं, नहीं तो शिमला मिर्च का कलर डाउन हो जाएगा। अब डाल देते हैं इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब मैंने टोमेटो सॉस डाला है। अब डार्क सोया सॉस एक से डेढ़ चम्मच के करीब वो भी डाल देते हैं। अब डाल देना है इसमें काश्मीरी लाल मिर्च ताकि कलर इसका अच्छा हो। नमक नमक हमने पहले भी डाला हुआ है, इसलिए हिसाब से डालें। इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अब थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर जो हमारा बचा हुआ था एक चम्मच के करीब, उसमें मैंने पानी डाल के इसके ग्रेवी बनाना है, उसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो बिना ग्रेवी का भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये देखिए इस तरह से ये हमारा सॉस रेडी हो चुका है। अब डाल देते हैं इसमें हरा मिर्च, हरा प्याज की पत्तियों को जो काट के हमने रखा है वो भी डाल देते हैं और अच्छे से इसको मिला देते हैं। तो बस इस तरह से मिलाने के बाद जब इस तरह से ये एक उबाला आ जाए तो अब सारे मंचूरियन या सोया चिल्ली जो है हमारा वो डाल देते हैं और इसे अच्छे से मिला देते हैं। अगर आप ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो इसमें और थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए। तो मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला हुआ है तो मैं इस तरह से बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से ग्रेवी वाली बना सकते हैं। तो ये देखिए ये सोया चिल्ली जो है हमारा बन के रेडी हो चुका है, जो कि बहुत ही यमी लग रहा है ना देखने में। तो बस इसे अब सर्व करते हैं गर्मा गर्म, क्योंकि ये ठंडा होने पे अच्छा नहीं लगता। अब इसमें हरा प्याज को थोड़ा सा ऊपर से डाल देती हूँ ताकि ये देखने में बहुत ही अच्छा लगे। तो ये देखिए गर्मा गर्म सोया चिल्ली बन के हमारा रेडी हो चुका है। ये गर्मा गर्म ही अच्छा लगता है क्योंकि ये क्रंची क्रंची लगता है और अगर ये ठंडा हो जाएगा तो ये फिर क्रंची नहीं लगेगा, इसलिए इसे गर्मा गर्म ही खाएं तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। खास करके बच्चे इसे बहुत पसंद करने वाले हैं। तो ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह बने रहिए मेरे चैनल पे। Thank you for watching.